हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ ठीक हो। अभी से मैं एक न्यू ब्लॉग स्टार्ट किया और अभी ना एक बज गया था, मैं आज खाना बनाने आई और इतना लेट हो गया था ना आज। तो पहले ना जैसे मैं कढ़ाई में तेल डाला तो ज़्यादा गिर गया था तो मैं सोच रही थी पापड़ फ्राई करके रख देती हूँ, उसके बाद बनाऊँगी क्या chicken. आज ना chicken बनेगा और बनेगा दाल। मसूर की दाल में मतलब सब कुछ डाल के मैं सीटी लगा दूँगी, बस दाल बन जाएँगे, अलग से तड़का लगाने का ज़रूरत नहीं है। और पापड़ फ्राई करके रख देंगे और उसके बाद chicken बनाऊँगी। और आज ना chicken मैं जैसे डेली डेली बनाती हूँ ना, कौसा chicken आज नहीं बनाऊँगी, आज ना ग्रेवी वाला chicken बनाएँगे एकदम लाल लाल करके। तो पहले आलू फ्राई कर लेती हूँ और आलू का बिना तो chicken बनता नहीं है। मैं बहुत कोशिश करती हूँ बिना आलू डाल के chicken बनाने के लिए ना, तो जब भी मतलब पूरा दिन मैं कितना भी सोचूं लेकिन बनाने के टाइम में मैं आलू काट भी लेती हूँ और फ्राई करके रख भी देते हैं। आलू में नमक और हल्दी मिला के ना उसके बाद ही फ्राई करती हूँ मैं। और पापड़ फ्राई किया, अभी तक मैं डब्बा में डाला नहीं क्योंकि गर्म था ना, तो अभी डब्बा में डाल देंगे। उसके पहले मैं बिठा देती हूँ मसूर की दाल। और मसूर की दाल में दो मिर्ची काट के डाल दिया, एक आलू डालूँगी, दो गाजर डालेंगे, एक छोटा सा प्याज डालूँगी, टमाटर सब कुछ डाल के ना प्रेशर कुकर में दो सीटी लगाऊँगी। टेस्टी बनता है ऐसे दाल बनाओ ना, कभी कभार ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन ये ठंडी के टाइम ना ऐसे वाला दाल बना के खाओ बहुत टेस्टी लगता है। और मसूर की दाल ना पतला अच्छा नहीं लगता, थोड़ा सा जो गाढ़ा होता है ना तो बहुत अच्छा लगता है। लास्ट में थोड़ा सा दाल डालेंगे धनिया पत्ता। तो अभी प्याज डाल रही थी मैं और आलू ना फ्राई हो गया है, आलू को उठा के रख देती हूँ। और नमक हल्दी सब कुछ डाला था, लेकिन ना इसमें सरसों का तेल डालना था दो चम्मच, तो मैंने डाला नहीं और मैं बैठा दिया था। सरसों का तेल ना मैं लास्ट में डाल दूँगी। तो आलू फ्राई हो गया, मैं उठा के रख देती हूँ। और तेल में थोड़ा सा तेल और डाल दिया था, तेज़पत्ता, सूखा मिर्ची, जीरा सब कुछ डाल के अभी प्याज को करेंगे फ्राई और फिर डाल दूँगी chicken. और थोड़ा सा ना खड़ा मसाला डाला था, खड़ा मसाला में बस खाली इलायची कूट के डाला था। पापड़ मैंने डाल के रख देती हूँ, नहीं तो ना वो नरम हो जाएँगे। अभी मैं डाल देती हूँ प्याज, और एक प्याज मैंने डाल दिया था पता है पहले ही काट के, क्योंकि वो तेल ना जल रहा था। और आज थोड़ा लेट के वजह से ना बहुत जल्दी जल्दी करना पड़ रहा है, क्योंकि मेरा परी को खाना खिलाना है डेढ़ बजे तक। तो मैं एक बजे किचन में आई थी, उसके पहले मैं चावल बना लिया था और दाल को तड़का मतलब तड़का नहीं, जैसे ही सीटी आ जाए उसके बाद फटाफट पहले परी को खिलाऊँगी और उसके बाद ही मैं दूसरा काम करूँगी। chicken लेट भी बन जाए तो कोई टेंशन नहीं है, दाल पहले बन जाना चाहिए।
chicken में डाल दिया था मसाला, अभी चार चम्मच भर के मसाला डाला, जो मसाला में जीरा, अदरक, लहसुन प्याज नहीं है, टमाटर और हरा मिर्ची का जो पेस्ट बना हुआ है वही मैंने डाला। पूरा भर के मैं चार चम्मच डाला था। दो हरा मिर्ची मैंने पहले काट के डाल दिया था, एक टमाटर भी डाला था, उसके बाद दोबारा फिर एक टमाटर मैंने डाल दिया। अभी कुछ नहीं करना है, बस धीरे धीरे उसको फ्राई करते जाना है जब तक पूरा मसाला में तेल ना छोड़ दे, बस तब तक फ्राई करना है। और जैसे तेल छोड़ देता है ना, मतलब chicken बनाओ चाहे दूसरा कोई भी सब्जी बनाओ, उसमें पता चल जाता है मसाला अच्छा से भून गया। और आज मैं chicken में बहुत सारा मसाला डाला क्योंकि आ, कभी कभार ना chicken में मसाला ज़्यादा अच्छा लगता है, कभी कभार कम डालने में अच्छा लगता है, लेकिन प्याज का ग्रेवी नहीं डाला तो एकदम गाढ़ा जो है ना वो नहीं होता है। प्याज डालने से थोड़ा सा जो गाढ़ा है, मतलब कोई भी सब्जी ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। तो ये जो मसाला मैंने कितना भी भर के डाला ना आ, तो इतना गाढ़ा नहीं होंगे जितना प्याज का ग्रेवी डालने में होता है। और तेल में पहले नहीं डाला था, दाल में तो अभी मैंने डाल दिया। और मसूर की दाल में मतलब सरसों का तेल का तो ऐसे भरता बनता ही है, जैसे आलू का भरता बनाओ, कोई दूसरा भरता तो ऐसे कच्चा तेल का ही बनता है, तो उसमें डाल दिया तो इतना नहीं पता चलेंगे और अच्छा लगेगा खाने में। दाल बन गया तो मेरा बेटी को मैं अभी आ, खाना दे के ना दूसरा रूम में बैठा के आऊँगी, क्योंकि मेरा हस्बैंड आ गया था तो उनको बोला अभी परी को पहले खिला दो, तब तक ये chicken बन जाए, पूरा किचन में सफाई कर लूँगी, उसके बाद हम दोनों बैठ के खाना खा लेंगे। खाना बनाने के बाद ना जो किचन सफाई होता है, मतलब अच्छा से एकदम क्लीन कर देती हूँ, उसके बाद जब मैं खाना खाने बैठूंगी ना सच में अच्छा भी लगता है। और किचन में बर्तन पड़ा रहेंगे, ऐसे गैस चूल्हा ऐसे ही रहेंगे ना तो दोपहर का खाना खाने में भी दिल नहीं करता। तो अभी डाल दिया था पानी और जो तेज़पत्ता डाला था ना वो अभी उठा के रख देंगे, क्योंकि मैं एकदम तेल में डाला था, जो भी उसका खुशबू है ना पूरा chicken में आ गया है। और नमक मैंने डाल दिया है और एकदम लाल बना था ना chicken, सच में आज chicken बहुत टेस्टी बना था। मैं पहले ही बोला ना जल्दी जब खाना बनाओ ना तो टेस्टी बन जाता है, प्यार से बहुत टाइम लगा के बनाओ तो कभी कभार अच्छा बनता ही नहीं है। और लास्ट में डाल देंगे गरम मसाला। और अभी ना थोड़ा बहुत बर्तन है उसको मैं धुल लेती हूँ, क्योंकि chicken में जब पानी डाल के ग्रेवी वाला chicken बनाओ तो थोड़ा सा टाइम लगा के ना उसको उबालो तो और ज़्यादा टेस्ट लगता है। तो मैं एकदम धीमी कर दिया था गैस और धीरे धीरे वो उबालेंगे।
जितना उबालता है ना उतना तेल ऊपर आ जाएँगे, एकदम लाल जैसे हो जाता है। और थोड़ा ही बर्तन है, ज़्यादा नहीं, प्रेशर कुकर है, एक दो बर्तन और है, बस वो धुल जाए। उसके बाद मैं जो कढ़ाई है ना, कढ़ाई को भी धुलाई करूँगी, लेकिन गरम मसाला डालने के बाद ना दस मिनट में ढक के रखूँगी, तब तक परी का खाना हो जाएँगे, फिर परी को सुलाऊँगी और फिर हम खाना खाएँगे। उसमें थोड़ा माइंड जो है ना वो रिलैक्स होता है, क्योंकि जब हम खाना खाने बैठते हैं ना, मेरा परी बक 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 करते रहती है तो उसको सुला देने से ना फिर खाना खाती हूँ और उसके बाद भी मेरा काम होता है। जैसे खाना खाने के बाद फिर प्लेट आ जाता है दो तीन, फिर प्लेट धोना है, फिर मैं शाम की झाड़ू लगा देती हूँ, छत से कपड़ा लेके आती हूँ, वो फोल्ड करके रखना है, सब कुछ करते करते बेटा आ जाता है, फिर बेटा ट्यूशन चला जाता है, उसके बाद आ, फिर मैं मेरा जब बेटी सोती है ना फिर मैं सो जाती हूँ और फिर एडिट का भी काम होता है, फिर उस टाइम में कर लेती हूँ। तो ऐसे ही अभी चलता है। तो मेरा chicken अभी बन गया है और लास्ट में आप सबको ना दिखा देती हूँ। और जो कल मैं साग बनाया था ना, सरसों का साग, थोड़ा सा ही ख़त्म हुआ है, अभी मैं दिखा देते हैं। और ये सरसों का साग है और ये बन गया chicken. और पूरा ना आ, मैं टेबल के ऊपर लेके आ गया था। और थोड़ा सा दाल, ज़्यादा दाल नहीं बनाया क्योंकि chicken बना हुआ तो दाल ज़्यादा बनाने से ना कोई नहीं खाएंगे। और चावल बन गया, उसके बाद पापड़ फ्राई हो गया है। और ना थोड़ा सा चावल जो कल बनाया था वो बचा है, तो अभी माइक्रोवेव में मैं गरम कर लूँगी। और अभी ना लंच कर लेते हैं, आप सबको बाय कर देती हूँ, फिर मिलेंगे कल एक न्यू ब्लॉग के साथ। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप सभी सब्सक्राइब कर लेना।